इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अलग अलग गांव में या शहरों में आब रसानी यानी कि पानी को किस तरह पहुंचाया जाता है। तो इससे पहले के सबक में हमने ये देखा था कि पानी ज़ख़ीरा करने के अलग अलग तरीके हैं, जैसे कि बंद का तरीका है, कुएं का तरीका है, दीवार बनाकर पानी को रोकने का तरीका है, इसी के साथ साथ में अलग अलग और भी तरीके हैं। जो भी पानी के ज़ख़ीरे होते हैं वहाँ से हम लोग डायरेक्ट पानी नहीं ला सकते। जैसे कि आपके गांव से थोड़ी दूरी पर एक पानी का ज़ख़ीरा यानी बंद है, तो क्या आप वहाँ पे जाकर बाल्टी से पानी ला सकते हो? नहीं, ये काफ़ी मुश्किल और मेहनत का काम हो जाएगा। इसके लिए क्या किया जाता है कि किसी भी गांव के करीब में, सबसे करीब में जो पानी का ज़ख़ीरा होता है, जिससे कि पूरे गांव के पानी की ज़रूरत को पूरा किया जा सके, ऐसे ज़रिए से नहर या पाइप की मदद से पानी का गांव में लाया जाता है। गांव में लाने से पहले गांव के बाहर ही एक तखलीसी मरकज़ यानी कि यहाँ पर पानी को पीने लायक बनाया जाता है या इस्तेमाल के लायक बनाया जाता है। तखलीसी मरकज़ से इस पानी को गांव के बाहर या गांव में मौजूद एक टंकी में जमा किया जाता है। उस टंकी से एक पाइप निकलता है, फिर वो पाइप मस्जिद पाइपों में तकसीम, एक पाइप में मस्जिद पाइप तकसीम होते हैं। फिर वो पाइप और मोहल्ले में, यानी में हर मोहल्ले के जो जितने घर हैं वो घर वाले उस पाइप में अपना अपना कनेक्शन लेते हैं, यानी अपना अपना हिस्सा लेते हैं, और फिर इस तरह वो पानी घरों तक पहुंच जाता है। इस पानी को छोड़ने के लिए जो भी पानी के जो दफ्तर रहते हैं उसमें काम करने वाले लोग रहते हैं, वो पानी को एक आले के ज़रिए उस पानी को वो छोड़ते हैं और फिर पानी इस तरह हमारे अलग अलग घरों तक पहुंच जाता है। अब हम जानेंगे कि ये जो ऊंचाई पर, यानी आप जो मेरे पीछे देख रहे हो, ये पानी की टंकी है बहुत बड़ी, हमारे गांव के बाहर है। तो इसकी मदद से जो पानी है गांव में किस तरह पहुंचा जाता है और इसका इस्तेमाल किस तरह किया जाता है। देखो, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पानी को एक जगह से दूसरी जगह अगर हम लोग बाल्टी से या फिर किसी भी चीज़ के ज़रिए लेके जाए तो ये बहुत ज़्यादा मेहनत का काम है, है ना। तो क्या होता है ना, जब पानी, जो पानी भरने के लिए हम लोग पंप या मोटर का इस्तेमाल करते हैं, वो बिजली से चलती है। तो बिजली की ईजाद से पहले या इन पंपों की ईजाद से पहले जो पानी को काफ़ी ऊंचाई तक पहुंचाने का जो काम था वो तकरीबन तकरीबन नामुमकिन माना जाता था, क्योंकि इतनी ऊंचाई पर पानी पहुंचाना बगैर मोटर के मुमकिन नहीं है। तो जब से ये मोटरें बनी हैं या फिर ये पंप बने हैं जो बिजली या डीजल की मदद से चलते हैं, तो इनकी मदद से पानी को टंकियों तक पहुंचाना आसान हो गया जाता है। और फिर बहुत सारा पानी जमा करके रखते हैं और फिर जैसे जैसे गांव में जिस जिस मोहल्ले में जिस जिस इलाके में पानी छोड़ना हो तो पाइप की मदद से जो उन्होंने सिस्टम बनाई है या फिर जो भी उन्होंने तरीका बनाया है पानी छोड़ने का पाइपों की मदद से, फिर वैसे अलग अलग इलाकों को अलग अलग वक्त में पानी छोड़ा जाता है।